Hi students, I hope you are fine. Class 5th, chapter 8, more about decimals. Means decimals के बारे में हम ऐड एंड सब्ट्रैक्ट पढ़ चुके हैं, कंपेयर ऑफ डेसिमल पढ़ चुके हैं, लाइक डेसिमल पढ़ चुके हैं। मोर अबाउट मीन्स इससे ज़्यादा, और क्या हो इस है इस चैप्टर में क्या है, मल्टीपल एंड divide. क्या है, मल्टीपल एंड divide. तो फर्स्ट है multiply, multiply of decimal. Okay, कोई भी डेसिमल नंबर है 2.896, multiply करते हैं हम इसको 34 से। ओके, 2.896 multiply बाय 34। आप थोड़ी देर के लिए डेसिमल को भूल जाओ कि हमारे पास डेसिमल नंबर है। ओके, हम सिंपल multiply जैसे करते हैं वैसे multiply कर देंगे। फोर सिक्स जा twenty four, carry two, four nine जा thirty six and two thirty eight, carry three, four eight जा thirty two and three thirty five, carry three, four two जा एट एंड थ्री इलेवन। वन कंप्लीट हो गया तो वन क्या लगाएंगे, क्रॉस। थ्री सिक्स जा एटीन, कैरी वन, थ्री नाइन जा twenty seven and one, twenty eight, carry two, three eight जा twenty four and two twenty six, carry two, three two जा six and two eight, plus four eight eight sixteen, carry one, eight five thirteen and one fourteen, carry one, six two eight, eight one nine. ये आ गया हमारा। अब देखेंगे पॉइंट के बाद कितने डिजिट्स हैं, वन टू थ्री। तो आंसर में हम पीछे से थ्री डिजिट हटा के क्या लगा देंगे, पॉइंट। वन टू थ्री, यहाँ क्या लगा देंगे, पॉइंट। हो गया आपका आंसर श्योर। ओके, मान लो यहाँ पर भी पॉइंट होता 3.4, तो थ्री ये और वन ये फोर, तो फोर के बाद आ जाता, यहाँ पर पॉइंट आ जाता। ओके, ऐसे करना है। नेक्स्ट है, कोई भी ऐसा नंबर है 28963, यहाँ पर पॉइंट है and multiply by thousand. Okay, multiply by thousand. तो इसको multiply करके नहीं देखना है, जब टेन से multiply हो, हंड्रेड से हो, थाउजेंड से हो। ओके, जो आपके पास नंबर है उस नंबर को आप लिखोगे विदाउट डेसिमल जितनी भी जीरो है उसके साथ जीरो ऐड कर दोगे। ओके, पॉइंट के बाद कितने डिजिट थे? टू, तो आप पीछे से टू जीरो को कट कर दोगे या यहाँ पर पॉइंट लगा दोगे, एक ही बात है। तो ये आ गया आपका आंसर। ओके, एक एग्जांपल और देखते हैं हम। 56 multiply 32, दोनों में पॉइंट है, यहाँ भी पॉइंट है और यहाँ भी पॉइंट है। 5.6 3.2 से multiply करना है। टू सिक्स जा ट्वेल्व कैरी वन, टू फाइव जा टेन एंड वन इलेवन, थ्री सिक्स जा एटीन कैरी वन, थ्री फाइव जा fifteen and one sixteen, two nine seven one. Point के बाद वन डिजिट है, पॉइंट के बाद वन है, वन और वन को प्लस करना है, टू हो गए, तो यहाँ से आंसर में टू के बाद ही पॉइंट लगाना आप, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है divide. Okay, divide decimal number का हम divide कैसे करेंगे। ओके, कोई भी डेसिमल नंबर है आपके पास 2.38 and divide by nine, divide by nine. Okay, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। 2.38 इसको ऐसे लिखेंगे, divide बाय नाइन। इसके दो मेथड है, मैं आपको दोनों बता दूंगा, ठीक है। नाइन से divide करना। अब मैंने क्या बता रखा है divide में, आपको क्या देखना है, फर्स्ट डिजिट, फर्स्ट इससे स्मॉलर है तो टू डिजिट लेंगे, टू भी स्मॉलर है तो थ्री लेंगे। अब फर्स्ट टू है स्मॉलर है तो टू डिजिट लेंगे, लेकिन फर्स्ट के बाद यहाँ पर क्या है, कोमा, तो स्टार्ट में ही क्या आ जाएगा, पॉइंट आ जाएगा। सॉरी कोमा नहीं, क्या है, पॉइंट है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉइंट। ओके, पॉइंट आ जाएगा, क्योंकि स्टार्ट में हमारा नंबर डिजिट्स क्या रह गया, छोटा। अब है ये ट्वेंटी थ्री, नाइन टू जा एटीन, ओके फाइव, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फोर। अब आप आगे करना चाहते हो तो जीरो अपनी तरफ से नीचे ला सकते हैं हम, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ऐसे ही जीरो आती जाएगी, तो आंसर आएगा two six four, point two six four, point two six four. एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, nineteen point three six divide by six, divide by six, nineteen point three six divide by six. मैंने क्या बताया था, पहले फर्स्ट डिजिट लेंगे, स्मॉलर है तो टू लेंगे। देखो फर्स्ट के बाद कोमा नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, टू है इसमें, टू डिजिट्स बना के क्या बन गया, नाइनटीन, सिक्स थ्री जा एटीन। अब नेक्स्ट क्या है, पॉइंट, तो यहाँ पर क्या आएगा, पॉइंट। सॉरी मैं फिर से कोमा बोल गया था, क्या है ये, पॉइंट, क्या है, पॉइंट, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, पॉइंट थर्टीन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व फोर, ऐसे कर सकते हैं। ये क्या आ गया? Three point two two. Okay, divide का सेकंड मेथड क्या है? आपके पास कोई भी divide नंबर है twenty two point three divide by ten, okay, तो टू पॉइंट थ्री ये कैसा नंबर है? डेसिमल नंबर है, इसको हम फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं, सीख रखा है हमने। इसको विदाउट डेसिमल के लिखेंगे, पॉइंट के बाद जितने भी डिजिट हैं उतनी क्या लगाते हैं वन के साथ zero, means twenty three by ten बन गया ये, and divide by ten, okay, जिसके नीचे कुछ नहीं होता क्या लिखते हैं? वन डेनोमिनेटर। अब twenty three by ten divide की जगह क्या करते हैं? Multiply, और ये क्या हो जाएगा? One by ten, one by ten. तो ऊपर तो आया ट्वेंटी थ्री और नीचे आया हंड्रेड। अब ये कौन सा है? फ्रैक्शन है। फ्रैक्शन की हम डेसिमल नंबर बना सकते हैं, नीचे टू जीरो है, पीछे से टू डिजिट हटा के क्या लगा देंगे? पॉइंट। ये क्या बन गया आपका आंसर। या वैसे करके देखते हैं, two point three okay divide by ten, two है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? वन डिजिट है, स्मॉलर है, टू डिजिट लेने पड़ेंगे तो पहले ही क्या आ जाएगा? पॉइंट, क्योंकि टू के बाद क्या है? पॉइंट है। टेन टू जा ट्वेंटी, मैंने बताया था आगे आप जीरो ला सकते हो, टेन थ्री जा थर्टी, तो ये क्या आ गया? पॉइंट टू थ्री, और ये भी क्या था आपका? Point two three. Thank you.